हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel dkv009 पे। आज मैं आप सभी के लिए production technology for fruits and plantation crops का कुछ महत्वपूर्ण नोट्स लाए हैं जो कि परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही उपयोगी है। यदि आप अभी चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तथा बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट आने वाला वीडियो आप सभी को जल्दी प्राप्त हो सके। अप-, अपना पहला क्वेश्चन है, एप्पल ऑफ पैराडाइज तथा आदम्स फिग के नाम से किस फल को जाना जाता है? बनाना को, केला को। Banana fruit rich source of banana फल जो है, केला जो फल है वह किस पोषक तत्व का रिच सोर्स है? पोटेशियम का, जिसमें 450 मिलीग्राम पोटेशियम पाया जाता है। Emerging new suckers is known as peppers कहलाता है। केला की H F I A first gold finger जो किसका संगठन है, किसमें है? Capital A capital A capital A capital B hybrid का संकरण है, संगठन है। Highest production in India, Bharat में केला का कौन से राज्य में हाईएस्ट प्रोडक्शन होता है? तमिलनाडु में। बनाना के इन्फ्लोरेसेंस को कहते हैं spadix. Banana fruit is climatic, banana जो फ्रूट है क्लाइमेटिक है। बीवीटीवी किस फल का रोग है? केला का। Banana bunchy top virus. Robusta किस्म है केला की, पनामा विल्ट प्रतिरोधी है। Some citrus species, mandarin Citrus reticulata. Bharat का कौन सा स्थान है सिट्रस उत्पादन में? भारत का कौन सा स्थान है सिट्रस उत्पादन में प्रथम? किन्नो किसकी प्रजाति है? मैंड्रिन की। स्वीट ऑरेंज सिट्रस साइनेंसिस, जिसका साइंटिफिक नेम है Citrus sinensis. Highest production of sweet orange in India, Andhra Pradesh. Bharat में कौन सा ऐसा राज्य है जहाँ पे स्वीट ऑरेंज का सबसे अधिक प्रोडक्शन होता है? वह राज्य है आंध्र प्रदेश। सिट्रस में कैंकर का कारण है, सिट्रस में जो कैंकर रोग लगता है उसका कारक है जंथोमोनास सिट्राई। साई सरबती किस्म सिट्रस की किसके प्रति रोधी है? कैंकर के प्रति रोधी है। जो साई सरबती किस्म है वह कैंकर के प्रति प्रतिरोधी है। ग्रेप्स का साइंटिफिक नेम है विटिस वेनिफेरा, विटिस लोब्रसा। इसमें जो गुणसूत्र हैं वह 38 पाए जाते हैं और ओरिजिन प्लेस ग्रेप्स का है एरिया नियर कैस्पियन सी।
Area near Caspian Sea, sea में कैस्पियन सागर इसका ओरिजिन प्लेस है। Cultivation of grapes is known as viticulture. Climate for grapes, grapes के लिए कौन सी जलवायु उपयुक्त है? सब ट्रॉपिकल ग्रेप्स के लिए उपयुक्त जलवायु है दोस्तों। Highest grapes producer in India, sorry highest produce highest grapes producer in world China. सबसे अधिक अंगूर का उत्पादन संसार में कहाँ होता है? चाइना में। प्रीडोमिनेंट शुगर इज ग्रेप्स, जो प्रीडोमिनेंट शुगर इज ग्रेप्स, फलों से प्राप्त होने वाले शुगर को कहते हैं फ्रक्टोज। 100 ग्राम ग्रेप्स से कितनी एनर्जी प्राप्त होती है? अट्ठावन कैलोरी प्राप्त होती है। ब्यूटी सीडलेस किस्म किसकी है? ग्रेप्स की। ग्रेप्स की बीजू किस्म है अनाब शाही, जिसे माल्टा नाम से जाना जाता है, और दूसरी किस्म है गुलाबी। Commercial propagation in grapes, grapes में कौन सी व्यावसायिक प्रसारण विधि है? Hardwood stem cutting. जिंक की कमी से ग्रेप्स में कौन सा रोग हो जाता है? लिटिल लीफ और रोजेट। बोरान की कमी से हेन एंड चिकन, जिसको मिलरे मिल मिलरेंडेज कहते हैं। Use of plant regulators, gibberellic acid, plant regulator के रूप में जिब्रेलिक एसिड का प्रयोग करते हैं। Ideal TSS for processing grapes, जो प्रोसेसिंग ग्रेप्स होता है उसमें टीएसएस कितना होता है दोस्तों? पंद्रह ब्रिक्स। और जो रेजिन ग्रेप्स होता है उसमें टीएसएस कितना होता है? वो उसमें बाईस से तेईस ब्रिक्स होता है। फैमिली ऑफ गोवा, गुआवा की फैमिली जो है मायरिटेसी है और इसमें टू एन नंबर कितने हैं? टू एन नंबर बराबर ट्वेंटी टू। इसका साइंटिफिक नेम है Psidium guajava. Types of guava inflorescence is called as cymes. Types of guava inflorescence, अमरूद के पुष्पक्रम को कहते हैं seme. Poor man's apple is called as, गरीबों का सेब किसे कहा जाता है? अमरूद को। अमरूद में कौन सी विटामिन पाई जाती है? सी, विटामिन सी पाई जाती है, जो सौ ग्राम सौ ग्राम अमरूद में 260 से 300 मिलीग्राम पाई जाती है, जिसमें इक्यावन किलो कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। गुआवा में परागण होता है, cross pollination. Highest production of guava in world.
संसार में हाईएस्ट प्रोडक्शन गुआवा का कौन से देश में होता है? इंडिया में। इंडिया में सबसे अधिक प्रोडक्शन कहाँ होता है गुआवा का? बिहार में। गुआवा सम वेराइटी, गुआवा की कुछ वैरायटी हैं। लखनऊ उनचास, जिसको सरदार के सरदार कहा जाता है, वह वैरायटी है लखनऊ उनचास। Lalit. Planting time of guava, guava का प्लांटिंग टाइम है जुलाई से अगस्त। इनार्चिंग प्रोपोगेशन अमरूद में किस प्रकार से किया जाता है? इनार्चिंग ग्राफ्टिंग की जाती है। लखनऊ उनचास के लिए प्लांटिंग डिस्टेंस कितनी रखते हैं अमरूद में दोस्तों? आठ इंटू आठ मीटर रखते हैं। अमरूद की किस बहार के फल अच्छे माने जाते हैं? मृग बहार के फल अच्छे माने जाते हैं। और मृग बहार जो है जुलाई अगस्त में हो जुलाई अगस्त में होती है, जिसमें फ्लावरिंग जुलाई अगस्त में होती है। मार्च अप्रैल में फूल आने को कहते हैं अम्बे बहार। अक्टूबर नवंबर में फूल आने को कहते हैं हस्त बहार। Queen of sub tropical fruit, queen of sub tropical fruit, queen किसे कहते हैं? लीची को। Red colour skin of fruit is due to anthocyanin. जो लीची में रेड कलर होता है वह किस कारण होता है? एंथोसाइनिन के कारण होता है। कमर्शियल प्रोपोगेशन ऑफ फ्रूट, जो लीची है उसमें किस प्रकार का कमर्शियल प्रोपोगेशन करते हैं? एयर लेयरिंग, गुटी और मोर्टेज द्वारा करते हैं। और जो कि प्रोपोगेशन करने का इसका उपयुक्त समय है जुलाई से सितंबर। फ्लावरिंग टाइम ऑफ लीची, लीची में किस समय फ्लावरिंग होती है? जनवरी फरवरी में। और इससे उपज कितनी प्राप्त होती है लीची की? 125 से 225 कुंटल प्रति हेक्टेयर लीची की उपज प्राप्त होती है। फ्रूट राट ऑफ लीची, जिसका काजल ऑर्गेनिज्म है एस्परजिलस रेस्ट्रिस्टस रेस्ट्रिस्टस। स्ट्रॉबेरी का प्रवर्धन होता है रनर द्वारा। The only tetraploid citrus species है सिट्रस लेटिफोलिया। संगम किसकी किस्म है? गुआवा की। Low chilling variety of apple winter banana and Mitchell है। Dwarf root stock are apple M nine है एंड एम एट सेवन है, sorry M nine and M seven. Ratna किसका क्रॉस है? नीलम क्रॉस अल्फांसो का। पपाया में टू एन कितने पाए जाते हैं? अठारह पाए जाते हैं। Highest producer of papaya in world, world में पपाया प्रोडक्शन में कौन सा देश प्रथम है? इंडिया। इंडिया में कौन सा राज्य पपाया उत्पादन में प्रथम स्थान रखता है? आंध्र प्रदेश। पपाया है द्विबीजपत्री पौधा है। पपाया जो है द्विबीजपत्री पौधा है। Seed rate of papaya, papaya में सीड रेट कितनी होती है? 250 से 300 ग्राम प्रति हेक्टेयर सीड रेट की आवश्यकता होती है। सर्वाधिक पपेन किस किस्म से प्राप्त होता है? सी ओ फाइव, कोयम्बटूर फाइव, जिससे एक फ्रूट से 14 से 15 ग्राम पपेन प्राप्त होता है। यह एक डायोसियस किस्म है। एक हेक्टेयर से एक, एक सौ, सॉरी, पंद्रह सौ से सोलह सौ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर पपेन प्राप्त होता है। सी ओ फाइव से एक हेक्टेयर में यदि कोयम्बटूर फाइव किस्म ग्रो की जाती है तो उससे पंद्रह सौ से सोलह सौ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर पपेन प्राप्त होता है। पूसा नन्हा किस्म है, डायोसियस उत्परिवर्तित म्यूटेंट किस्म है। गाइनो डायोसियस किस्म है पपीता की। ताइवान है, C O three, Coimbatore three, Surya है। डैम्पिंग ऑफ किसकी बीमारी है? पपीता की। पपीता की सबसे भयंकर बीमारी है डैम्पिंग ऑफ। यह नर्सरी में अधिक लगती है। फीस्ट प्रतिरोधी स्पीसीज है पपाया की, कैरिका कैंडर मारेंसिस, कैंडरमारेंसिस। सेब में कौन सा विटामिन पाया जाता है? सेब में विटामिन सी पाया जाता है, जो कि दो मिलीग्राम प्रति सेब में पाया जाता है। दो मिलीग्राम प्रति सेब में विटामिन सी पाया जाता है। किस फल को टेम्परेट का राजा कहा जाता है? टेम्परेट क्षेत्र का राजा कहा जाता है मेलस डोमेस्टिका को, जिसका साइंटिफिक नेम है मेलस डोमेस्टिका एप्पल। सॉयल का पीएच होना चाहिए एप्पल ग्रो करने के लिए 5.5 से 6.5। Apple fruit coloured is controlled by three independent genes A comma B comma C. Hybrid variety of apple, apple की हाइब्रिड वैरायटी है लाल अंबरी। किसका क्रॉस है यह? Red delicious cross Ambari. Flowering time of apple, apple में फूल आने का समय है फरवरी से March. Very dwarf root suckers, sorry root stock of apple, very dwarf root stock of apple का है एम सत्ताईस।
पियर की सब फैमिली है पोमिडी। इसका साइंटिफिक नेम है प्रायस कॉम्युनिस। इसकी फैमिली है, पियर्स की फैमिली जो है वह रोजेसी है। पियर में कौन सा एसिड पाया जाता है? मैलिक एसिड पाया जाता है। एशियन नाशपाती की किस्म है पत्थर नाक एंड ट्वेंटीथ सेंचुरी। गोला किस्म है नाशपाती की। Propagation in pear by seed cutting, चश्मा चढ़ाना। नाशपाती में पूरक फसल के रूप में उगाते हैं आड़ू को। पियर में फल आना प्रारंभ होते हैं सात वर्ष में। नाशपाती में फल आना प्रारंभ होते हैं दोस्तों न सात वर्ष बाद। साइला कीट किस रोग का वेक्टर है? पियर डिक्लाइन। नाशपाती का क्षय रोग का ट्रांसमिटेड करता है साइला इंसेक्ट। इरवि फायर ब्लाइट का कॉजल ऑर्गेनिज्म है इरविनिया ओमाई ओमाइलोवेरा। सेब का पिंक रोग फैलता है फफूंद द्वारा। पपीता में टू कितने होते हैं? अठारह। क्लोज पिकिंग की जाती है टी में, चाय में। आम में टू एन पाए जाते हैं चालीस। फलों का राजा कहते हैं मैंगीफेरा इंडिका को, जिसका जिसको आम के नाम से भी जाना जाता है। आम में कौन सा विटामिन पाया जाता है? आम में विटामिन ए पाया जाता है। सौ ग्राम आम में चार हज़ार आठ सौ आयु विटामिन ए पाया जाता है। आम उत्पादक सबसे बड़ा देश, आम उत्पादक में सबसे अधिक कौन किस देश में होता है? भारत में। दूसरे नंबर पे चीन है। कौन से राज्य का भारत में कौन सा राज्य सर्वाधिक क्षेत्रफल है आम उत्पादन में? आंध्र प्रदेश। आम में फ्लावरिंग टाइम है, आम में फ्लावरिंग टाइम है फरवरी मार्च। और good mango variety of T S S content total solid substance variety है में जो है होना चाहिए बीस परसेंट। आम की फर्स्ट हाइब्रिड है Mahmood Bahar, Bombay green class, Bombay green cross काला पेड़ी। आम्रपाली किसका संकरण है? दशहरी का। आम्रपाली किसका संकरण है? दशहरी क्रॉस नीलम। इसको शॉर्टकट में डीएनए के नाम से याद रख सकते हैं। मल्लिका किसका क्रॉस है? नीलम क्रॉस दशहरी। पॉलीएम्ब्रियानिक मैंगो की स्पीसीज है, कुछ वैरायटी है बप्पा काई, चंद्रकरण। बेमौसमी किस्म है Niranjan. Exporter highly exporter variety है अल्फांसो।
अल्फांसो में स्पंजी टिश्यू पाया जाता है। ड्रॉट टॉलरेंट फ्रूट है प्यूनिका ग्रेनेटम, जिसका नाम है साधारण नाम अनार। भगवा किस्म किसके, किस क्षेत्र के लिए उपयुक्त है? महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र के लिए। यह ब्राइट रेड कलर होता है इस वैरायटी का। C I S H Rahman Khela, Central Institute for Sub Tropical Horticulture, National Bureau of Research Institute Secunderabad Lucknow, sorry National Botanical Research Institute Secunderabad Lucknow, Central Indian Medicine and Aromatic Plantation Kukrail Lucknow. C P C R I का पूरा नाम Central Plant Central Plantation Crop Research Institute Kasaragod Kerala. N R C C का पूरा नाम National Research Centre for Cashew Nut Pattur Kerala.